Vivo V30 Pro versus Samsung A55, दो ऐसे स्मार्टफोन्स जो कैमरा के लिए काफ़ी प्रॉमिसिंग हैं, दोनों ही चालीस हज़ार के अंडर आते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना आज हम आउटडोर सिचुएशन पे आए, इन दोनों को प्रैक्टिकली camera test करें एंड देखें कि ऑल ओवर अगर आप फोटो एंड वीडियो के लिए एक ऐसा फ़ोन लेने वाले हो जो चालीस हज़ार के अंडर हो तो इन दोनों में से कौन सा आपको प्रेफर करना चाहिए। तो सबसे पहले अगर मैं कैमरा स्पेसिफिकेशन की बात करूँ, इंटरेस्टिंगली वीवो में तीन कैमराज हैं, तीनों 50 मेगापिक्सल के हैं। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 50 मेगापिक्सल का ही अल्ट्रा वाइड एंगल और एक टेलीफोटो 2x जूम कैमरा भी है, वो भी 50 मेगापिक्सल का है। बट अगर मैं सैमसंग की बात करूं, यहाँ पे थोड़ी चीजें अलग हैं। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 5 मेगापिक्सल का मैक्रो। तो मेन डिफरेंस कैमराज में अगर हम बात करें, वीवो में आपको 2x telephoto optical zoom मिलता है, वही सैमसंग आपको 5 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा देता है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आपके लिए क्या प्रेफरेंस है। कमेंट करके बताना आपके लिए मैक्रो कैमरा ज़्यादा बेटर रहता है या टेलीफोटो कैमरा। स्टार्ट करते हैं फोटो के डिफरेंसेस से। यहाँ पे आप साइड बाय साइड सैंपल देख सकते हो। अब मेरे लिए यहाँ पे क्लियर डिफरेंस सबसे पहले जो नोटिस होता है वो है एजेस में जो डिटेल्स हैं, सैमसंग की कंपेरेटिवली सॉफ्ट हैं। तो अगर आप सेंटर टू एज शार्पनेस देखोगे, vivo V30 Pro ज़्यादा बेटर परफॉर्म करता है। सेंटर में भी अच्छी शार्पनेस है, एजेस में भी। सैमसंग एजेस में आते आते हल्का सा स्ट्रेच वाला इफेक्ट देता है और फोटोज हल्की सॉफ्ट हो जाती हैं। डायनामिक रेंज की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे वीवो सैमसंग से कंपैरेटिवली काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। अब डायनामिक रेंज में क्या होता है ना, जब ब्राइट पार्ट्स भी हैं, शैडोज भी हैं, सैमसंग क्या कर रहा है, सैमसंग शैडो में उतनी बढ़िया डिटेल नहीं निकाल पाता। वीवो हाईलाइट में भी अच्छी डिटेल निकाल रहा है, शैडोज में भी अच्छी डिटेल निकाल रहा है, जिस वजह से आपकी ऑल ओवर जो सीन है, स्पेशली जब आप आउटडोर शूट कर रहे हो दिन के टाइम में, आपको ज़्यादा बेटर डिटेल मिलेंगी। और जो शैडो एरियाज हैं, सैमसंग वहाँ पे उतना बढ़िया काम नहीं कर रहा। जो शैडो या डार्क एरियाज हैं, वीवो वहाँ पे बहुत अच्छे से डिटेल निकाल रहा है और वहाँ आपको लाइट भी मिलेगी, एक्सपोजर भी अच्छा मिलेगा। तो ऑल ओवर फोटोज में जो डिटेल्स हैं वो मुझे वीवो में ज़्यादा बेटर लगी, डायनामिक रेंज वीवो में बेटर है। नेक्स्ट चीज़ है कलर्स के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं, because वो एक मेजर डिफरेंशिएटिंग फैक्टर हो जाता है। अब अगर आप यहाँ कुछ फ्लावर की फोटो देखोगे, ऑल ओवर जो कलर प्रोसेसिंग है मुझे पर्सनली वीवो की अच्छी लगी and I am sure major लोग वीवो की तरफ जाएंगे, because Samsung एक तो मुझे उतना कंसिस्टेंट नहीं लगा, स्पेशली जब हम कलर्स की फोटो ले रहे हैं हमें वाइब्रेंट कलर्स चाहिए होते हैं। सैमसंग वहाँ पे कलर्स को बहुत डल कर रहा है, कभी मेजेंटा टोन ऐड कर देता है, कभी वार्म टोन ले जाता है। वीवो कंसिस्टेंसी दिखा रहा है, जिस वजह से जो कलर्स हैं वो सोशल मीडिया रेडी रहते हैं। फोटो खींची सीधा सोशल मीडिया पे अगर आपको डालना है, वीवो आपको वैसे कलर्स दे देगा। तो ऑल ओवर अगर आपको थोड़े सैचुरेटेड, थोड़े कैची कलर्स पसंद हैं, सैमसंग की तरफ आप शायद नहीं जाना चाहो, आप वीवो प्रेफर करोगे। अगर आपको डल कलर्स पसंद है, एडिटिंग में आप एडजस्ट करना चाहते हो, then you can go for Samsung. और एक और डिफरेंस जो मैंने नोटिस करा कि जब बैकलाइट सिचुएशन में हम फोटोज ले रहे थे या जो बहुत चैलेंजिंग सिचुएशन थी, सैमसंग शैडो एरियाज में या कई जगह पे टेक्सचर और डिटेल उतने अच्छे से नहीं निकाल रहा, वहाँ पे कई एरियाज को ये सॉफ्ट कर देता है। जैसे अगर आप इस फुटपाथ में या पाथ में देखोगे, डिटेल्स आपको वीवो में ज़्यादा मिलेंगी, टेक्सचर आपको वीवो में ज़्यादा दिखेगा। तो ऑल ओवर अगर मैं प्राइमरी कैमरा की बात करूं, मेरा pick Vivo V30 Pro रहेगा। बट आगे चलते हैं, अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा की बात करते हैं। अब सैमसंग की वीडियो में मैंने बोला था अल्ट्रा वाइड कैमरा मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, और आप comparison में यहाँ पे बहुत चीज़ें नोटिस करोगे। सैमसंग में सबसे पहली चीज़ फोकस का इशू है अल्ट्रा वाइड में। अगर आप हल्का सा भी सब्जेक्ट के पास जाते हो ना, आपका फ़ोन फोकस नहीं करेगा। वीवो में ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, अल्ट्रा वाइड में थोड़ा सा पास जाके भी आप सही फोटोज़ ले सकते हो। कलर्स जो हैं अल्ट्रा वाइड में मुझे वीवो के लगा कई लोगों के लिए ओवर सैचुरेटेड हो सकते हैं, थोड़े ज़्यादा वाइब्रेंट है। तो मेरे लिए एक टाइम पे आके कई फोटोज़ में ऐसा हुआ कि वीवो के कलर्स थोड़े से आंखों में चुभ रहे थे। तो कलर वाइज सैमसंग बहुत नेचुरल साइड पे थोड़े डीसैचुरेटेड रखता है। तो अल्ट्रा वाइड में सैमसंग की कलर्स की मुझे अच्छी लगी। बट इसके अलावा एजेस जो हैं वो वीवो के शार्प हैं। अगर हम जूम करके भी यहाँ देखेंगे, एजेस वीवो के डेफिनेटली शार्प हैं एज़ कंपेयर टू सैमसंग। अब सैमसंग की फ़ोटोज़ में क्या हो रहा है ना, अल्ट्रा वाइड में आपको देखने में छोटी स्क्रीन में लगेगा सैमसंग शार्प है, बट अगर आप हल्का जूम करके देखोगे जो एरिया में टेक्सचर है, जो डिटेल्स है, वो वीवो बेटर कैप्चर कर रहा है। और सैमसंग की photo most of the situation ultra wide में ओवर शार्पनिंग दिखने लग जाती हैं। और खासकर अगर आप आउटडोर शूट कर रहे हो जहाँ पे बहुत डायनामिक सिचुएशन है, ब्राइट पार्ट्स भी हैं, शेडोज भी हैं, सैमसंग वहाँ पे स्ट्रगल करता है। वीवो बढ़िया डायनामिक रेंज देता है जैसे प्राइमरी कैमरा में काम कर रहा था। अब नेक्स्ट डिफरेंस रहता है मैक्रो वर्सेस टेलीफोटो का। तो पहले मैं वीवो टू एक्स टेलीफोटो आपको कुछ फोटोज दिखा देता हूँ। अब कंपेरेटिवली सैमसंग में भी आपको टू एक्स जूम मिलता है, वो डिजिटल है। तो ऑप्टिकल वर्सेस डिजिटल की अगर मैं बात करूँ, डे लाइट में शायद आपको इतना फर्क ना दिखे, बट सबसे मेजर डिफरेंस है डेप्थ ऑफ फील्ड का या ब्लर इफेक्ट का। वीवो क्योंकि ऑप्टिकल टू एक्स जूम लेके आता है तो आपको बैकग्राउंड ब्लर नेचुरल और ज़्यादा मिलेगा एज कंपेयर टू सैमसंग। उसके बाद ऑल ओवर जो शार्पनेस है, जो डिटेलिंग है, जो प्रोसेसिंग है, वो वीवो बेटर देगा क्योंकि ये ऑप्टिकल लेंस है। एंड ऑब्वियसली जब ऑप्टिक्स टू एक्स यूज़ कर रहे हैं तो आपको बेटर डिटेल मिलेंगी। और मेजर डिफरेंस आपको जैसे जैसे लाइट कम होगी, शाम का टाइम होगा, तब देखने को मिलेगा। लो लाइट में सैमसंग का जो आउटपुट है टू एक्स में वो और सॉफ्ट होता जाता है, नॉइज़ दिखने लग जाती है, बट वीवो टू एक्स में काफ़ी बढ़िया से चीज़ें हैंडल कर लेता है। Now talking about portrait mode, तो दोनों में मुझे कुछ कुछ डिफरेंसेस दिखे। सबसे पहले आप देखोगे ब्लर इफेक्ट का डिफरेंस। अब हमने सजेस्टेड एफ वैल्यू पे शूट करा है, दोनों का एफ टू पॉइंट एट पे था, तो देखने में आपको सैमसंग का ज़्यादा लग रहा होगा, बट जो कंपनी सजेस्ट कर रही है हमने उस पर शूट करा, जो फाइव वैल्यू था सैमसंग में, वीवो में एफ टू पॉइंट एट का वैल्यू था। तो सैमसंग में आप थोड़ा ब्लर इफेक्ट कम करोगे तो शायद आपको डिफरेंस दिख जाए, but all together edge detection ठीक ठाक है सैमसंग का, but Vivo I would say portrait mode under forty thousand Vivo V thirty is one of the best. Vivo V thirty Pro जो मैंने अभी तक ट्राई करा है। क्यों? Because blur effect इतना ज़्यादा भी नहीं मिलता, कम भी नहीं मिलता, बहुत नेचुरल लुक देता है। जो आंखों के लिए आपके लिए प्लीजिंग रहती है, बोके बहुत नेचुरल साइड पे है और जो फॉल ऑफ है वो काफ़ी अच्छा है, जिस वजह से जो एज डिटेक्शन है सब्जेक्ट की वो Vivo V30 Pro में काफ़ी नेचुरल बन जाती है। सैमसंग में ऐसा लगेगा कि कट आउट कर दिया और फिर आपको ब्लर इफेक्ट दे दिया जो बहुत आर्टिफिशियल लगता है। Coming to skin tones and skin का एक्सपोजर वो कैसे बैलेंस हो रहा है, तो दोनों में ऑलमोस्ट सिमिलर हैं। वीवो में हल्का सा कहीं पर थोड़ा वार्म टोन हो जाता है, उसका रीज़न मुझे ये भी लगा कि Vivo V30 Pro में ना आपको कुछ फिल्टर्स भी मिलते हैं, जाइस के फिल्टर्स, वो मैं आपको कुछ सैम्पल दिखा दूंगा। इनको आप यूज़ करके जो आउटपुट अचीव कर सकते हो ना, वो I think कोई भी फ़ोन आपको अभी ऑफर नहीं करता इस रेंज में। सिनेमैटिक वाला बहुत सही आउटपुट है, अलग अलग बोके मोड्स हैं, वो आप ट्राई कर सकते हो। तो अगर आप पोर्ट्रेट ज़्यादा शूट करते हो, V30 Pro आपको बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस देने वाला है। Samsung A55 I think ये पोर्ट्रेट के लिए एग्जैक्टली नहीं बना है। प्लस वीवो में 2x optical zoom है, तो आप पोर्ट्रेट मोड में 2x zoom में भी फोटो ले सकते हो, वो भी बढ़िया आउटपुट दे देता है। Then finally लो लाइट की बात करते हैं। अगेन ये आप साइड बाय साइड सैम्पल्स देख सकते हो। मेजर डिफरेंस आप खुद ही आइडेंटिफाई कर लोगे, वो है कलर्स का। सैमसंग बहुत मेजेंटा कलर दे रहा है, वीवो हमें अगर आप देखोगे स्काई एकदम ब्लू बढ़िया आ रहा है, सब्जेक्ट पे जो लाइट है वो येलो है, वो उसी तरीके से कैप्चर कर रहा है। सैमसंग की कलर साइंस अलग ही दुनिया में चल रही है, वो मेजेंटा से सारी चीज़ें दिखा रहा है, कलर्स कैप्चर नहीं कर पा रहा। डिटेल शेडो में वीवो बहुत अच्छे से निकाल रहा है, सैमसंग कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा कर दे रहा है, जिस वजह से शेडोज़ में आपको डिटेल देखने को नहीं मिलेंगी। सैमसंग में एक और दिक्कत है, अगर आप कंपेयर करोगे वीवो में, क्योंकि जाइस ऑप्टिक्स हैं तो मुझे यहाँ डिफरेंस दिखा, फ्लेयर का डिफरेंस आप देख सकते हो। सैमसंग में बहुत ज़्यादा फ्लेयर दिख रहा है, वीवो में वो चीज़ काफ़ी कंट्रोल्ड है। लास्ट में अगर आप अल्ट्रा वाइड के भी साइड बाय साइड सैंपल देखोगे तो अल्ट्रा वाइड में तो सैमसंग में मैं पहले ही बोल चुका हूँ इसकी वीडियो में कि बहुत दिक्कत है, डायनामिक रेंज का इशू है, नॉइज़ बहुत जल्दी आ जाता है, क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है, फोटो सॉफ्ट है। वीवो क्योंकि 50 मेगापिक्सल का बड़ा सेंसर यूज़ कर रहा है, जिस वजह से अल्ट्रा वाइड अगर आप लो लाइट में भी शूट कर रहे हो आपको कंपेरेटिवली बेटर आउटपुट मिलेगा। अब अगर मैं सेल्फी की बात करूं तो देखने में आपको ऑलमोस्ट सिमिलर सा रिजल्ट मिलेगा because skin tone almost same है। डिफरेंस मुझे ऐसा लगा सैमसंग में मैंने फेस वगैरह सब वो फिल्टर हटा दिया था, स्टिल वीवो में ज़्यादा डिटेल है, बट प्रोसेसिंग मुझे सैमसंग की अच्छी लगी। पोर्ट्रेट मोड में भी जो सेल्फीज़ हैं वीवो की, मुझे जो बोके है वो थोड़ा आर्टिफिशियल लग रहा है, अजीब से बोके बन रहे हैं। सैमसंग का मुझे थोड़ा नेचुरल लगा। तो सेल्फी के लिए अगर मुझे दोनों में से डिसाइड करना हो, I would go with Samsung. So ये इसका फ्रंट वीडियो का साइड बाय साइड एक comparison है। पहले मैं इंडोर शूट कर रहा हूँ सो that आपको आइडिया लग जाए कि इंडोर इसका कैसा परफॉर्मेंस है। अब देखने में जो क्लियर डिफरेंस मुझे लग रहा है, वीवो वाइडर है, सैमसंग इतना वाइड नहीं है, बट ये एक सिचुएशन है, वो मैं अभी आपको दिखाऊंगा, एक और डिफरेंस है। बट अभी मैं इस तरीके से बालकनी में आया हूँ जस्ट टू सी कि एक्सपोजर कैसे चेंज होता है, डायनामिक रेंज दोनों का कैसा है, क्योंकि पीछे बहुत बढ़िया क्लाउड्स हैं। I am not sure video में दिख रहा है नहीं दिख रहा, बट ये एक फेयर आइडिया दे देगा कि डायनामिक रेंज फ्रंट में कैसा है। बाकी जो मैं डिफरेंस की बात कर रहा था वो मैं आपको दिखा दूँ। अभी देखने में आपको वीवो जो है वो वाइडर लग रहा होगा, बट इसको मैं वन एक्स से पॉइंट एट एक्स पे भी ले जा सकता हूँ इस तरीके से, और ये और ज़्यादा वाइड हो गया है। तो I think front camera में क्लियरली वीवो आपको ज़्यादा ऑप्शन दे रहा है, काफ़ी वाइड है व्लॉगिंग के लिए। सैमसंग मुझे बिल्कुल भी लाइक व्लॉगिंग फ्रेंडली नहीं लग रहा, तो ऐसे कुछ ज़्यादा ही जूम्ड इन है। तो अगर आप भी अपने मोबाइल कैमरा को यूज़ करके कुछ इस तरीके की प्रोफेशनल फोटोज़ लेना चाहते हो, मैं आपको हेल्प कर सकता हूँ, because मैंने एक मोबाइल फोटोग्राफी कोर्स डिज़ाइन करा है जो पिछले मैंने 12 सालों में जितना भी सीखा अबाउट फोटोग्राफी वो इस कोर्स में मैंने शेयर किया है। तो इस कोर्स में टोटल 19 वीडियोस हैं और ये 4 घंटे का कोर्स है जहां आपको कॉम्पोजिशन, लाइटिंग, फ्रेमिंग, टिप्स की कैसे आपको कैमरा की सेटिंग्स यूज करनी है शार्प और क्लियर फोटोज लेने में, और कैसे आप डिफरेंट सिचुएशन में, चाहे वो ट्रैवल फोटोग्राफी हो, पोर्ट्रेट, लो लाइट, लैंडस्केप, हर एक सिचुएशन की जो टिप्स है वो मैंने इस कोर्स में शेयर की हैं। और टुवर्ड्स the end आपको ये सीखने को मिलेगा कि फोटोज को कैसे एडिट करना है और जब आप इंस्टाग्राम पे अपलोड करते हो तो एज अ इन्फ्लुएंसर या कंटेंट क्रिएटर आपको क्या क्या चीजें ध्यान रखनी चाहिए। फिर चाहे आप एंड्रॉइड से फोटोज लेते हो या आईफोन से, ये जो कोर्स है ये दोनों यूजर्स के लिए है। और ये जो कोर्स है स्पेशली बिगिनर फोटोग्राफर्स के लिए डिजाइंड है। तो अगर आपको कुछ आइडिया नहीं है कि camera settings कैसे यूज करनी है, फोटोग्राफी क्या होता है, मैं ए टू जेड सारा फंडामेंटल्स और टेक्निकल एस्पेक्ट्स क्लियर करने वाला हूँ। सो जॉइन this course और मेरे साथ इस जर्नी में आओ जहाँ पे मैं आपको फोटोग्राफी के बारे में डिटेल में बताने वाला हूँ कि कैसे आप किसी भी फ़ोन से बढ़िया फोटोज़ ले सकते हो। अब हम बात करते हैं वीडियोस के बारे में, because आप में से कई लोग वीडियो के लिए भी फ़ोन देख रहे होगे under forty thousand. Vivo V thirty Pro versus Samsung A fifty five का ये CAMERA COMPARISON है वीडियो का। अभी जो आप देख रहे हो दोनों में ही फोर के वीडियो है। सनलाइट मेरे एकदम सामने से आ रही है पेड़ों के थ्रू, तो वो आपको आइडिया लग जाएगा। अभी एक बार बैक लाइट भी देख लेते हैं because मेरे पीछे एकदम सनलाइट है, तो अब अगर मैं चलते हुए आ रहा हूँ तो फेयर आइडिया दे देगा कि दोनों आपस में बैक लाइट में कैसा काम कर रहे हैं, because दोनों ही ऑलमोस्ट सेम प्राइस पे आते हैं, चालीस हज़ार के प्राइस पे हैं। एंड वीडियो is something जितना मैंने देखा है आप लोग वीडियो के सैम्पल देखना ज़्यादा पसंद करते हो, तो ये एक फेयर आइडिया आपको दे देगा। अभी बैक लाइट है, एक बार दोबारा फ्रंट लाइट में मैं आ जाता हूँ सो that आपको एक फाइनल लुक पता लग जाएगी। और सैम्पल्स भी हम लेंगे फोर के वीडियो के, बट यहाँ मुझे देखना था कि जब हाईलाइट आ रही है, शेडोज़ भी हैं, कलर्स भी हैं, तो दोनों फोर के में आपस में कैसे काम कर रहे हैं। तो अभी आपने कुछ सैम्पल देखे वीडियो के, आपको कुछ आइडिया लगा होगा कि वीडियो आउटपुट कैसा है, क्वालिटी कैसा है, आपने भी अपने गेस लगाए होंगे। मैं अपने व्यू शेयर करता हूँ। मेजर डिफरेंस जो मुझे लगा वो है वीवो के जो कलर्स हैं वो ज़्यादा वाइब्रेंट हैं, सैमसंग के कलर्स जो हैं वो मुझे ऐसा लगता है सैमसंग की अभी प्रोसेसिंग ऐसी है फोटो और वीडियो में कि वो कंफ्यूज हो जाता है। जब फ्लावर्स हैं, जब कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जो मैं चाहता हूँ कि वाइब्रेंट आए, सैमसंग उनको बहुत सिंपल वे में बहुत नेचुरल कलर टोन देता है। वीवो उसको अच्छे से वाइब्रेंट कैप्चर करता है जो मैं सीधा शूट करते बिना एडिटिंग के भी यूज़ कर सकता हूँ। सैमसंग में वो चीज़ नहीं है। ऑल ओवर कलर्स अगर आपको स्काई में ज़्यादा चाहिए, सैमसंग का हमेशा से रहा है स्काई को ये एकदम बढ़िया ब्लू अच्छे से दिखाता है, तो अगर स्काई प्रायोरिटी है तो सैमसंग आपको वो चीज़ दे देगा। बट उसके अलावा मोस्ट ऑफ द सिचुएशन में जो कलर्स हैं वो वीवो ज़्यादा बेटर कैप्चर करता है। हल्का वार्म साइड पे है बट ऐसा कुछ मेजर दिक्कत नहीं दिखेगा। एक और दिक्कत जो फोकस की है सैमसंग में मैंने नोटिस किया, अगर आप शूट करते हुए सब्जेक्ट के थोड़ा पास या थोड़ा दूर जा रहे हो वन एक्स में भी, तो सैमसंग फोकस कई बार मिस करता है। वीवो में ऐसी दिक्कत मुझे कोई देखने को नहीं मिली। एक चीज़ जो सैमसंग में बढ़िया है वो है जब आप फोर के में वीडियो शूट करोगे वन एक्स में वाइडर एंगल ऑफ व्यू मिलेगा, वीडियो आपको वाइड दिखेगी। वीवो कंपेरेटिवली थोड़ा सा नैरो है, जिस वजह से शायद आपको लगे कि वीवो की स्टेबलाइजेशन बेटर होगी, बट मुझे ऐसा नहीं लगा। जब हमने स्टेबलाइजेशन टेस्ट करा, सैमसंग वाइडर भी है, स्टेबलाइजेशन भी बेटर है। वीवो में मुझे लगा हल्के से जिटर्स हैं जो आप बैकग्राउंड में नोटिस कर सकते हो, बट सैमसंग A55 की ऑल ओवर स्टेबलाइजेशन काफ़ी बढ़िया है। तो ये एक वीडियो में बेनिफिट आपको मिल जाता है कि वाइड भी है, स्टेबलाइजेशन अच्छा है। इसके अलावा सैमसंग में एक मेजर इशू मैंने नोटिस किया, जब हम शूट करते हुए बैकलाइट में गए, लाइट सनलाइट मेरे पीछे थी, वीडियो एकदम सॉफ्ट सी हो गई थी, जो देखने में पता लग जाएगा आपको कि नॉइस एकदम से ही आ गई, डिटेल एकदम से ख़त्म हो गई। बट वीवो बैकलाइट सिचुएशन में काफ़ी अच्छे से कंट्रोल कर रहा है वीडियो को। तो मोस्ट ऑफ द सिचुएशन में, स्पेशली चैलेंजिंग सिचुएशन में, डायनामिक लाइटिंग में वीवो बेटर काम कर रहा है वीडियो में।
तो अब हमने अल्ट्रा वाइड पे स्विच कर लिया और दोनों ही फ़ोन्स में फोर के थर्टी एफ पी एस में अल्ट्रा वाइड मिल जाता है। तो ये आपको एक आइडिया दे देगा कि अल्ट्रा वाइड में अगर आप वीडियो शूट करने वाले हो तो कैसा आउटपुट आपको मिलेगा। अगेन सनलाइट अभी इस डायरेक्शन से आ रही है, अगर बैक लाइट में आ जाते हैं, because again ultra wide में बैक लाइट में प्रोसेसिंग कैसे हो रही है, पीछे पेड़ है जिसके थ्रू सनलाइट आ रही है, स्काई भी है, एंड मैं बैकलिट हूँ तो कौन ज़्यादा बेटर एक्सपोजर फेस पे ले रहा है, बिकॉज अल्ट्रा वाइड में चीज़ें थोड़ी सी ट्रिकी होती हैं और यहाँ पे जो बेटर प्रोसेसिंग करेगा ऑब्वियसली वो वीडियो में ज़्यादा बेटर डिटेल निकाल पा रहा है।
अल्ट्रा वाइड की अगर मैं बात करूं, अगेन आप ना कुछ सैम्पल्स देखना अल्ट्रा वाइड के, मैं पहले ही बोल चुका हूं सैमसंग का अल्ट्रा वाइड बिलो एवरेज है, बहुत सॉफ्ट है वीडियो, आप यहाँ देख सकते हो। आपने सैम्पल में भी देखा होगा मेरे जीन्स बहुत ज़्यादा नॉइजी है, डिटेल नहीं है, ऑल ओवर सीन पूरा सॉफ्ट सा दिख रहा है, जबकि वीवो अल्ट्रा वाइड में भी बढ़िया डिटेल दे रहा है, कलर्स काफ़ी अच्छे से कैप्चर कर रहा है। बस सैमसंग में होगा कि अल्ट्रा वाइड में भी ज़्यादा वाइड है तो आपको ज़्यादा एंगल ऑफ व्यू वाइड मिल जाता है। स्टेबलाइजेशन सैमसंग की ज़्यादा बेटर है, बट स्टेबलाइजेशन और एंगल ऑफ व्यू का आप क्या करोगे जब आपको डिटेल ही नहीं मिलेगी, तो वो एक इशू है सैमसंग में, स्पेशली अल्ट्रा वाइड में। तो ऑल ओवर जब आप वाइड एंगल में भी शूट कर रहे हो, वीवो आपको ज़्यादा better detail and better colours देने वाला है। फिर लास्ट में अगर मैं लो लाइट COMPARISON की बात करूं वीडियो की, अब यहाँ पे स्टेबलाइजेशन सबसे पहले जो मैंने नोटिस किया वो सैमसंग में बेटर है। तो ऑल ओवर चाहे डे टाइम हो, चाहे लो लाइट हो, चाहे अल्ट्रा वाइड हो, सैमसंग ज़्यादा बेटर स्टेबलाइजेशन देता है। इसके अलावा मोस्टली चीज़ें वीवो में बेटर हैं, फिर चाहे डायनामिक रेंज हो, चाहे डिटेल्स हो, चाहे शेडो एरिया में इंफॉर्मेशन की बात हो, वीवो सारे सिचुएशन में बढ़िया कैप्चर कर रहा है डिटेल्स, कलर्स अच्छे हैं, कहीं भी मुझे ऐसा नहीं लगा कि नॉइज़ बहुत ईजिली दिख रहा है। सैमसंग में ये दिक्कत थी कि वो हाईलाइट को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था, ज़्यादा ब्राइट लाइट आ रही थी ना, सैमसंग उसको ओवर एक्सपोज कर रहा था, वीवो उसको बढ़िया से कंट्रोल करके एक इवनली लेट आपको वीडियो दे रहा था। बट अगर आप अल्ट्रा वाइड में स्विच करते हो, यहाँ आपको ऐसा लगेगा कि ये जो सैमसंग का अल्ट्रा वाइड है ये कोई पंद्रह बीस हज़ार का कैमरा है। क्यों? बिकॉज बहुत ज़्यादा नॉइस है, यूजेबल वीडियो फुटेज नहीं है।
वीवो अल्ट्रा वाइड में भी बढ़िया फुटेज आपको लो लाइट में दे देगा और डिफरेंस आप यहाँ क्लियरली देख सकते हो। तो ये था camera testing Samsung A55 versus Vivo V30 Pro। देखो मेरे लिए clearly winner Vivo V30 Pro है, क्योंकि सैमसंग का जब मैंने रिव्यू किया था बहुत सी चीज़ें मैं नोटिस नहीं कर पाया, बट जब मैंने COMPARISON करा वीवो के साथ क्लियरली चीज़ें दिखी। आपने भी सैंपल्स देखे, कमेंट करके बताना आपको किसका आउटपुट बेटर लगा। मेरे हिसाब से under 40,000 you can clearly go for Vivo V30 Pro। Samsung A55 मेरे हिसाब से इस प्राइस को जस्टिफाई नहीं करता। सो दैट्स इट। और कोई अगर आपको COMPARISON चाहिए कमेंट में बताना, I try to do that. I'll see you in the next video. तब तक take care and keep clicking.